हाँ गुल्लू आरा कोई अता पता नहीं है जी जा जी का बहुत टेंचन है यार ओ तुम चिंता मत करो उमीद है मिल जाएंगी जल्द से जल्द ना चांस ही नहीं है दिदी तो बिचारी रोज में गेट पे खड़े रहके उनकी राह देखती रहती है लेकिन मैं तो पीछे के दर्वाजे से आँगा चुपके से कुछ पता चले तो बताना मुझे पता चल गया सुन बे चोदू मल यहाँ सीरियस बात चल ले यह हवास का नंगा नाच करना तो बहार जाके कर आँ कुछ पता चलेगा तो बताँगा गुल्लू हाँ मैंने अंकल के लिए अबिचूरी लिखी है पेपर में प्रिंट होगा तो वादा लोग आएंगे कहां गए आप किसी को पता नहीं यहां मम्मी की आँखे रो रो के फूज गई और आप पहां पता नहीं क्या क्या फुजा रहे हो घर में रॉफनी की लॉब बुज गई लेकिन आप आहां हवफ की आग बुजा रहे हो वो फके तो लॉट आना पर किसी लेडी बॉई फे मत मरवाना पापा जिंदा है और एकदम ठीक है अगर पापा का आज रात तक कुछ पता नहीं चला तो मैं बैंकोक निकल लूँगा मैं भी वाई सोच रहा था तू और मैं चलेंगे बैंकोक एके गली छान मारेंगे और जीज़ा जी को लेके आएंगे मैं भी हलूँगा बैंकोक से मेरा पुराना रिफ्टा है ठीक है फिर टीनों की टिकेट बुक करा देता हूँ मैं भी चलूँगा ये जिन्दगी ना मिलेगी दोबारा नहीं है जो चारो जाके वहां टोमांटीनों फेस्टिवल में चिखनी लड़कियों के बदन पर टमाटर रगडएंगे जीज़दा जी को ढूंडना जाना बहुत सीरियस मिशन है मैं जरह अपनी वाली को फोन करके एसा और आए कि मुझे अपने हाथ की जरूर पड़ी कल रात को जो फोटो बेजी की देखी क्या आ रहा कोई नेवला जाडी में से नहीं जाक रहा था मैंने ट्रिम नहीं किया काफी दिन से वो सब छोड़ो मैं शाम को बैंकोक जा रहो महां से तुम्हें कुछ चाहिए मेर आपने घर जाने की जरूरत नहीं है जो जरूरी सामान है वो यहां लेकर आजा और जरूरी सामान से मेरा मतलब लड़की नहीं है अगर हमें जीजा जी पहले मिल जाते है तो तेरी माँ को फोन करके पता देंगे ठीक है अगर हमारे जाने के बाद जीजा जी घर आजा जा तो तुरन मुझे बताएगा ठीक है अगर आपको जीजा जी मिल लादे तो आप मुझे बता जाना ठीक है और जीजा जी कहां थे कल आने वाले थे ना यार वह फ्लाइट मिस हो गई फॉन करके बता नहीं सकते थे पता है घर में क्या सिच्वेशन चल लिए इसका रोरो के है दीडी तो दो दिन से बर साफदान इंडिया के रिपीट एलिकास देखके डर रही है दो बार तो मुझे शक्ती निगाओं से देखने लगी सुभा सुभा खड़ी जाती थी में गेट पर तुम्हारी राह देखते हुए अक बार वाले को लगता था उसके लिए खड़ी मच्छर नहीं चूशते मतलब अंकल क्या फर्वा ट्रिप अच्छा था यर वहां किना हवा में वह है ठरक ना ना हवा में काफी उच्छा है सडक पर काफी खुशियां है फुदियां भी क्या अरे पापा अब जाओ ना अराम करूं ना हाँ आप जाओ बैटा तेरा बाप पका कुछ गड़बर करके आया है नहीं मामा क्या पता सच में मौस्किटो बाइट हो उस हिसाब से तो तेरी मामी भी मच्छर हुई तो क्या मैं मौटिन प्यूँ आपकी लव लाइफ बहुत इंट्रेस्टिंग लगती है बै जब मैं होस्टल में रहता पर मेरी लव लाइफ में पलंग हिलते हैं हा गुल्लू पहली डेट से पच्छिस तक है मेरी दिहारी कर लो सारे जिंगल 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 सेंटा मेरी क्रिस्मस बच्चो मेरी क्रिस्मस तुमने इस साल हरामी पने में पी एजडी कर ली आपको कैसे बता आप तो साल में एक बार आते हो लेकिन ख़बर सारी रेती है तुमने इस साल अपने बाप से पांच सो बार जुट बोला है और तुमने तो इस साल 800 बार मेक आउट किया है क्या है अपने हाथ के साथ औने अवरेज दिन में दो बार हिलाता है इतना वेला है क्या फुटा फुट मांग लो जो मांगना है तुमारे महले के बच्चे मेरी बुल्ट में से पेट्रोल निका लेते हैं पिछली बार भी ISBT बस लेकर जाना पड़ा था हरवंदी को बैंचो चॉकलिटी बॉइस पसंद है तो मुझे भी चॉकलिटी बॉइ बना दो मैंने इस साल बहुत जूट बोला है ना अब मेरे मूँ से सिर्फ सची निकले इन फैक्ट अब इस घर में सब लोग सच बोलें अज विष सियू बच्चो अस्तला विष्तला मुर्कीद साधी तवधी माँ दीजेओ बैंचो का है और यह किसने रखा मत खा बैंचो मैं हूँ वो बुढ़े ने मुझे सच में चोकलेटी बॉई बना दिया क्या और वेटा क्या किया इतने दिन अरे बहुत रोया है प्रिया को घर लाता था सब लोग के सोजाने के बाद उसको चुपके से पीछे के दरवाजे से अंदर ले आता था यह क्या बोल रहे उसको छोड़ा यह बताओ यह किसने काटा काटा किसीने नहीं वो पार्टी के बाद मिश्टर होला ने इंजेक्शन मार दिया था कौहन सा इंजेक्शन बेहुशी का तो पहले क्यो जूद बोला मुझे तो उस रात के बाद कुछ याद ही नहीं था लेकिन पता नहीं अब अचानक मुझे क्या-क्या निकल रहे बैटा यह क्या बोल रहे है सच बोल रहे है अभी मेरा नुनु है वो